चटुकवाड़ी श्रापित है वो जगह। शादी करना चाहता था पर उससे पहले ही उसकी मौत हो गई। उसी दिन से इंतजार में है वो अपने वंशज के।
Bittu, are you sure you're not on drugs?
तुम्हारा मुझको एकदम लेकिन इसका चार्ज एक्स्ट्रा।
साला मादर नंदन।
मैं मुन्नी के लिए कुछ भी कर सकता हूँ।
दोस्तों सबसे पहले तो यार अगर आप नए हो चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट करिए ताकि मैं और अच्छे वीडियोस आपको देता रहूं। तो दोस्तों आ गया हूं मैं एक और नया वीडियो लेके जिसमें बात है दोस्तों मुंज्या, स्त्री टू और भेड़िया के कनेक्शन की, और भी बहुत सारी डिटेल्स आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो सबसे पहले तो बता दूं दोस्तों मुंज्या जो है वो ओ टी टी पे आ चुकी है, यानी कि डिज्नी हॉटस्टार पे ये आपको देखने को मिल जाएगी, लेकिन उससे पहले यह टीवी पे भी दिखा दी गई थी, यानी कि स्टार गोल्ड पे ऑलरेडी आ चुकी थी। तो पच्चीस तारीख को ये डिज्नी हॉटस्टार पे भी आ चुकी है, जहां पे आप सब्सक्रिप्शन के साथ इसे देख सकते हैं। अब बात करते हैं डिटेल में इस मूवी की। तो मूवी ऑलरेडी आपने हो सकता है देख रखी हो, अगर नहीं देखी हो तो दोस्तों ये भी एक मैडॉक प्रोडक्शन की फिल्म है, जैसे कि भेड़िया और स्त्री फिल्म थी, तो ये भी मैडॉक प्रोडक्शन की एक कॉमेडी horror movie है और अच्छी है। इसमें जो एक्टिंग है हीरो की या फिर हीरोइन की या फिर अदर जो सबकास्ट हैं उनकी जो एक्टिंग है वो काबिल तारीफ़ है। जिस तरीके से फिल्म को पिक्चराइज़ किया गया है वो अपने आप में बहुत अच्छा है और साथ में जो बैकग्राउंड म्यूजिक चलता है वो बड़ा ही मस्त है। और अब अगर बात करें इस मैडॉक हॉरर यूनिवर्स की, तो ये जिस तरीके से बना रहे हैं, आपस में मूवीज़ को कनेक्ट कर रहे हैं, तो वो भी देखने लायक है। इस मूवी में भी पोस्ट क्रेडिट सीन था, साथ में भेड़िया में भी पोस्ट क्रेडिट सीन था और स्त्री टू में भी पोस्ट क्रेडिट सीन था। तो यानी कि ये सारी मूवी जो पोस्ट क्रेडिट सीन दिखाते हैं उसमें अगले कनेक्शन की बात करते हैं। तो जैसे कि हमने हर मूवी में देखा कुछ कनेक्शन जरूर अब जुड़ते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि अब मूवी यानी कि स्त्री टू भी आ चुकी है, भेड़िया भी आ चुकी है और साथ में मुंज्या भी आ चुकी है और उनका कनेक्शन भी हमें होता हुआ दिख रहा है। तो मूवी की अगर इस, इस मुंज्या मूवी की अगर एंडिंग की बात करें तो दोस्तों मुंज्या को जला के राख कर दिया गया था, जो यहाँ पे बिट्टू था उसने जला के राख कर दिया, लेकिन फिर भी मुंज्या बच जाता है। और मुंज्या बचने के बाद कैसे बचता है वो हमने देखा, क्योंकि आवाज़ आती है मुंज्या के बिट्टू के लिए, लेकिन बिट्टू के पास में अब उसकी माँ की छड़ी होती है जिससे वह मुंज्या को डरा सकता है। लेकिन सबसे बड़ी चीज़, मुंज्या अब उसमें से आज़ाद कैसे होगा पेड़ से, क्योंकि उसने पेड़ में उसे कैद कर दिया था। तो वो हमें पोस्ट क्रेडिट सीन में दिखाया जाता है, जब हाथ में एंडिंग चल रही होती है उसमें दिखाया जाता है। तो एंडिंग में दिखाया तो पेड़ को कुछ लोग काट के ले जा रहे हैं, तो काट के ले जा रहे हैं यानी कि मुंज्या को भी आज़ाद कर दिया गया है और काट के ले जा रहे हैं। उसके बाद में एंट्री होती है यहाँ पे जना की और भेड़िया यानी कि भास्कर की, जिसमें जना जो है वो मुन्नी नाम की एक चड्ढी लेके आता है भास्कर के लिए और उसको देता है। तब पीछे से एक आवाज़ आती है मुंज्या की कि मुन्नी यानी कि मुंज्या आज़ाद हो चुका है और उसने भास्कर को भी देख लिया है, जना को भी देख लिया है। ये चीज़ हमने देखी मुंज्या के पोस्ट क्रेडिट सीन में, लेकिन यही सेम चीज़ हमने स्त्री टू के भी पोस्ट क्रेडिट सीन में देखी थी, जहां पे मुंज्या तो नहीं दिखाया गया था लेकिन साथ में सेम सीन दिखाया गया था जिसमें जना लेके जाता है चड्डी को और भास्कर उसे पहनता है और उस पर नाम लिखा जाता है मुन्नी। यानी कि ये दोनों मूवी आपस में कनेक्ट कर दी गई हैं और अब जो अगली मूवी आएगी उसमें इनका कनेक्शन हमें ज़रूर देखने को मिलेगा। अब स्त्री टू के और अगर पोस्ट क्रेडिट सीन की बात करें तो वहाँ पे जो जना है वो अपने दोस्तों को, यानी कि जो यहाँ पे राजकुमार राव और जो उसके दोस्त हैं उनको भी बोलता है कि भेड़िया यानी कि शहर में जाना रिस्की है कि शहर में एक और बंदा आ चुका है जो कि काट लेता है। अब ये काटने वाला बंदा मुंज्या तो नहीं है, ना ही भेड़िया है, ना ही स्त्री है, तो ये तीसरा बंदा काटने वाला कोई वैम्पायर हो सकता है, जिसकी हमें हिंट मिली हुई है और जिसकी बहुत पहले हमें हिंट दी गई थी भेड़िया में भी कि आयुष्मान खुराना आ सकते हैं इस सीरीज़ में, इस पूरी लिंकिंग में, और वो अपना जलवा बिखेर सकते हैं। तो ऑलरेडी देखा जाए तो बहुत सारी लिंकिंग यहाँ पे हमें इस हॉरर कॉमेडी यूनिवर्स की मिल रही है जो कि अगली मूवीज़ में देखने को मिलेगी। हालांकि मूवीज़ कॉमेडी हॉरर में बिल्कुल टॉप कर चुकी हैं, अच्छी कमाई भी कर चुकी हैं और दर्शकों में काफ़ी एंटरटेन भी बना चुकी हैं। तो ओवरऑल ये एक मस्त मूवीज़ आ रही हैं जो हमें अच्छी लग रही हैं, सारे लोगों को अच्छी लग रही है, फैमिली के साथ भी देखी जा सकती क्योंकि इतना ज़्यादा ये डरा नहीं रही हैं, साथ में कॉमेडी भी कर रही हैं, तो ओवरऑल देखने में बहुत अच्छी लग रही हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, कुछ और दिलचस्प बात लेके आऊँगा। लेकिन उससे पहले दोस्तों यार वीडियो को सब्सक्राइब कर लीजिए, कमेंट कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। चैनल को अगर तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो चैनल को तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोस के आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।